इससे पहले कि हम राशियों की चर्चा करें, आपको बता दें कि ज्योतिष शास्त्र में shanidev के राशि परिवर्तन को एक बहुत बड़ी घटना के रूप में देखा जाता है। shanidev, जिन्हें राशि चक्र पूरा करने में 30 साल का समय लगता है, यानी हर ढाई साल तक वो एक राशि से दूसरी राशि में गोचर करते हैं। इस वर्ष की बात करें तो 24 जनवरी 2020 को धनु राशि छोड़कर मकर राशि में shanidev प्रवेश किए थे, जिसकी वजह से धनु, मकर और कुम्भ राशि की साढ़े साती शुरू हो गई। धनु राशि के लिए ये साढ़े साती काफ़ी बुरी बताई गई। मकर राशि के लिए ये साढ़े साती सामान्य फल देने वाली थी, जबकि कुम्भ राशि के जातकों के लिए ये साढ़े साती बहुत उत्तम बताई गई। इससे पहले कि जो लोग ये कहें कि उत्तम फल तो कहीं नहीं मिले, पूरे देश में लॉकडाउन था, पूरे देश में कोरोना जैसी महामारी थी, हम इस पर भी चर्चा करेंगे। पर मिथुन और तुला राशि उनके लिए तो ढैया भी लगा और तुला राशि वालों के लिए ढैया वर्गोत्तम लगा हुआ था। तो आप कहेंगे कि जब shanidev वक्री हुए, 10 मई 2020 को shanidev वक्री हो गए थे। आप देखिए 10 मई के बाद कितनी हमारे देश में जो है बिल्कुल लोगों की जो इनकम थी वो ज़ीरो हो गई, आर्थिक तंगी का लोगों को सामना करना पड़ा। अपने ही जो मित्र थे वो साथ छोड़ गए, या यूँ कहे कि जो पैसा कहीं से आना था वो फंस गया। पूरे देश की स्थिति ये हुई कि काम धंधे बिल्कुल ठप हो गए, व्यापार चौपट हो गया, लोग डिप्रेशन में चले गए, कहीं सप्रेशन, कहीं सुसाइड, कहीं एंग्जाइटी। तो कहीं ना कहीं हमें पूरे देश में कोई ना कोई समस्या नजर आई। अब 29 सितंबर दिन मंगलवार सुबह दस बजकर चालीस मिनट पर जब shanidev करेंगे अपनी सीधी चाल, पौराणिक कथा के अनुसार shanidev जागृत हो जाएंगे। तो आइए जानते हैं जब होगी सीधी चाल तो 12 राशियों का क्या होगा हाल। बढ़ते हैं आगे, चर्चा करते हैं कुम्भ राशि की, जहां से शनि का गोचर 12वें घर में होने वाला है। देखिए इस राशि के जातकों के जो हैं अब खर्चे बहुत बढ़ने वाले हैं। ये राशि के जातक हो सकता है अब आपके विदेश चले जाएं आप, जी हाँ, जो आप विदेश जाने के लिए आपकी अड़चने आ रही थी वो दूर हो जाएं। प्लस कुम्भ राशि के जातकों को भी थोड़ा संभल कर रहना है, क्योंकि shanidev 12वें में बहुत अच्छी जगह पर बैठे हैं और वहां से आपको विदेश जाने के आपके योग बना रहे हैं। आपके लिए आपकी आध्यात्मिक मार्ग में अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो आप आगे बढ़ सकते हैं। यहाँ पर shanidev आपको अध्यात्म की ओर बढ़ने के लिए अग्रसर करेंगे। आपके रुके काम बन सकते हैं, आपको बड़ों का आशीर्वाद मिल सकता है। अगर कोर्ट कचहरी के मसले हैं तो उन पर आप खासा ध्यान दें, वो आपके बढ़ सकते हैं। आप हॉस्पिटल हो सकता है आप ना जाएं, आप किसी रिश्तेदार का पता लेने जाएं, या आपको हो सकता है दवाइयों पर बहुत खर्चा आपका नजर आ रहा है, तो आप इससे बचने के लिए आपको क्या करना है उपाय, आपको नीली ऊन की जुराबें, हाँ, ये खास उपाय है आपके लिए। नीली ऊन की जुराबें कोई लेगा नहीं, पर आपको देनी है, किसी को भी ऐसे ज़रूरतमंद को देनी है। हालांकि अगर वो मना कर दे फिर उसे नहीं देनी, वो उपाय आपका नहीं लगा। अगर आपने कहा भाई आप ये रख लो, वो कहे मुझे तो ये जुराबें अभी चाहिए ही नहीं, तो अगर आपको ये ऐसा मना कर दे तो आपको किसी और किसी और रिक्शा वाला या किसी और बंधुआ मजदूर को जाकर या किसी और भिखारी को देनी है, जो वो चुपचाप ले ले आपसे नीली ऊन की आपकी जुराबें, तो समझ लें कि आपका शनि का उपाय हो गया। अब आपके अच्छा टाइम उनतीस सितंबर से तो shanidev मार्गी होंगे ही होंगे, प्लस आपका भी अच्छा टाइम शुरू होने वाला है। आज के कार्यक्रम में आप लोगों से इजाज़त लेना चाहेंगे और आने वाले एपिसोड में हम आपको बहुत सारी ऐसी ढेरों जानकारियां लेकर आएंगे जहां पर आप घर बैठे अपने बहुत सारी समस्याओं के समाधान खुद कर सकते हो। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।